मैं आपकी मांग भर देता हूँ।
मांग भरने के लिए तो पूरा मोहल्ला पड़ा है, बिल कौन भरेगा?
दोस्तों, इस वीडियो में जानेंगे dream girl 2 और ड्रीम गर्ल के छठवें दिन के box office collection के बारे में और जानेंगे कि दोनों फिल्मों में से किस फिल्म ने बाजी मारी। तो दोस्तों, इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले जानते हैं ड्रीम गर्ल के box office collection के बारे में। दोस्तों, इस फिल्म को लगभग 2700 स्क्रीन के साथ 13 सितंबर 2019 में रिलीज किया गया था। ayushmann khurrana और नुसरत भरूचा लीड रोल में नजर आए थे। साथ ही अभिषेक बनर्जी, अन्नू कपूर, मंजोत सिंह, राजेश शर्मा और विजय राज भी नजर आए थे। इस फिल्म को राज शांडिल्य ने डायरेक्ट किया था। अगर बात करें कलेक्शन की तो इस फिल्म ने अपने पहले दिन में इंडिया में 10 करोड़ 5 लाख का नेट कलेक्शन किया था, तो अपने छठवें दिन में 6 करोड़ 75 लाख का कलेक्शन किया था। इस फिल्म ने इंडिया में 142 करोड़ 26 लाख का लाइफ टाइम नेट कलेक्शन किया था, तो 170 करोड़ का इंडिया ग्रॉस कलेक्शन किया था। इस फिल्म ने ओवरसीज में लगभग 31 करोड़ 40 लाख का कलेक्शन किया था। अगर worldwide collection की बात करें तो इस फिल्म ने 201 करोड़ 40 लाख का worldwide collection किया था। दोस्तों, आपको बता दूं कि इस फिल्म का बजट तकरीबन 34 करोड़ था और ये फिल्म box office में ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। ये फिल्म 2019 की 14वीं हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्म भी रही थी और ayushmann khurrana की कैरियर की अब तक की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म भी बनी हुई है। वहीं बात करें इस फिल्म की आईएमडीबी रेटिंग की तो इस फिल्म को 7 रेटिंग मिले। अब जानते हैं dream girl 2 के box office collection के बारे में। दोस्तों, इस फिल्म ने अपने पहले दिन में इंडिया में 10 करोड़ 68 लाख का नेट कलेक्शन किया था, तो अपने पहले वीकेंड में 40 करोड़ 68 लाख का कलेक्शन किया था। वहीं इस फिल्म ने अपने चौथे दिन में 5 करोड़ 40 लाख कर अपने पांचवें दिन में यानी मंगलवार के दिन में 5 करोड़ 82 लाख का नेट कलेक्शन किया और इसी के साथ इस फिल्म के 5 दिनों को टोटल इंडिया नेट कलेक्शन 51 करोड़ 90 लाख हो चुका है, तो टोटल इंडिया ग्रॉस कलेक्शन 62 करोड़ हो चुका है। इस फिल्म ने ओवरसीज में लगभग 8 करोड़ 30 लाख का कलेक्शन किया है। अगर worldwide collection की बात करें तो इस फिल्म के 5 दिनों को टोटल worldwide collection 70 करोड़ 30 लाख हो चुका है। दोस्तों, अगर बात करें इस फिल्म के छठवें दिन के कलेक्शन की तो रक्षाबंधन के चलते इस फिल्म के कलेक्शन में अच्छा खासा ग्रोथ दिख रहा है। ये फिल्म अपने छठवें दिन में इंडिया में लगभग 7 करोड़ का नेट कलेक्शन करने जा रही है। तो दोस्तों, छठवें दिन के कलेक्शन में dream girl 2 ने बाजी मारी है। दोस्तों, अगर बात करें बजट की तो इस फिल्म का बजट लगभग 42 करोड़ है और इस फिल्म ने अपने बजट रिकवर भी कर लिया और ये फिल्म प्रॉफिट में चल रही है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है कि dream girl 2 ड्रीम गर्ल को पछाड़ कर ayushmann khurrana की कैरियर की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन सकती है या नहीं, कमेंट करके बताइएगा। और दोस्तों, आपको इन दोनों फिल्मों में से कौन सी फिल्म सबसे ज्यादा पसंद आई ये भी कमेंट करके बताइएगा। और दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल में नए हो तो ऐसे ही box office की कलेक्शन और फिल्मों की सभी जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।